Hello everyone, तो कहिए कैसे हो आप सब। I hope you all are fine at your home and safe from COVID 19। तो आते हैं आपके आज वाले टॉपिक पे। हमने करना है question number 4 of exercise 11.2। क्वेश्चन नंबर 4 आपका क्या कह रहा है, एरिया ऑफ ट्राइंगल आपको गिवन है, बेस आपको गिवन है, हाइट आपको निकालनी है। ठीक है, जो जो चीज़ें आपको गिवन है सबसे पहले वो चीज़ पुट करो। क्या चीज़ गिवन है, base, base of triangle is given to be 15 centimeter and area of triangle is given to be 87 centimeter square, and we know area of triangle is given by half into base into height, which is equal to 87, which is equal to 87. So half into base is given to be 15 into height आपको क्या करनी है find, is equal to 87. ये 2 यहाँ डिवाइड में है, वहाँ जाएगा मल्टीप्लाई में। So 15 into h is equal to 87 into 2, ये यहाँ मल्टीप्लाई में है, वहाँ जाएगा डिवाइड में, 87 into 2 by 15, 3 5 ज़ा 3 2 ज़ा, बच गए यहाँ, बच गया यहाँ से कितना 2 3 9 ज़ा, तो कितना आ गया 2 9 ज़ा 18 1 2 2 ज़ा 4 एंड 1 5 बाई 5, यानी कि यहाँ से 5 1 ज़ा 5, 5 1 ज़ा 5 3 देन 5 6 ज़ा, तो कितना आ गया 11.6 सेंटीमीटर इज योर हाइट। कितनी आ गई 11.6 centimetre is your height. Move to our next part, part number B. Part number B आपका क्या कह रहा है, देखो बेटा पार्ट नंबर बी के भी अंदर आपको सेम चीज़ें गिवन है, एक चीज़ गिवन होगी, एक आपने निकालनी होगी। बेस की वैल्यू क्या करनी है आपने निकालनी है, एरिया ऑफ ट्रायंगल आपको क्या दिया हुआ है। देखो बेटा बी पार्ट को भी सेम तरीके से प्रोसीड करना है, सेम तरीके से प्रोसीड करेंगे। देखो बेटा एक बार ध्यान से, सबसे पहले हाइट ऑफ ट्रायंगल क्या दी हुई है, हाइट ऑफ ट्रायंगल कितनी दे रखी है यहाँ से देखो 31.4 सेंटी मिलीमीटर, कितना मिलीमीटर, ये भी मिलीमीटर में ये भी मिलीमीटर में, यूनिट्स को चेंज करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद क्या दिया हुआ है, area, area of triangle is given by कितना, half into base into height होता है, लेकिन दे कितना रखा है twelve thousand five, twelve hundred fifty six millimetre square, and we know area of triangle is given by half into base into height which is equal to 1256। यहाँ पे देखो हाइट की वैल्यू क्या है जो पुट कर दो, one by two into three one four by ten लिख सकती हूँ, into H, sorry into B, B की वैल्यू निकालनी है तो ये कितना आ गया यहाँ से, ये दोनों मल्टीप्लाई में है, डिवाइड में है, वहाँ जाके मल्टीप्लाई में, तो 1256 इंटू टेन इंटू टू, और जो ये मल्टीप्लाई में है ये डिवाइड में, ठीक है, अब देखो 2, यहाँ से देखो कितना आ गया, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टू सेवन ज़ा, क्या कैंसिल कर सकते हो? नहीं। अब यहाँ देखो 5 और 1, 7 और 1 8, 8 और 5 13, नहीं होगा डिवाइड। इससे देखो 157 इंटू 8, एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, फाइव, एट फाइव ज़ा फोर्टी, फोर्टी एंड फाइव फोर्टी फाइव, फोर, एट वन ज़ा एट एंड फोर ट्वेल्व, आ गया कंप्लीट। इससे जब मैंने इसको कैंसिल आउट किया तो कितना आ गया 8। अब मेरे पास क्या बचा न्यूमरेटर में, ध्यान से देखो, एट इंटू टेन कितना, 80 millimetre. So base of that triangle is given by 80 millimetre. Now move to our next part, part number C. Part number C आपका क्या कह रहा है, देखो एक बार। पार्ट नंबर सी आपका कह रहा है, ध्यान से देखना बेटा, this is the base and this is the area. So base of triangle is given by 22 centimetre. Triangle का बेस कितना दिया हुआ है, 22 सेंटीमीटर। ट्राइंगल का एरिया, एरिया निकालना, एरिया कितना दिया हुआ है बेटा, 170.5 सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि इसके बारे में 10 लिख सकती हूँ इतना। मेरे को क्या निकालना है, उसकी height. We know area of triangle is given by half into base into height, which is equal to one seventy five, one seven zero five by ten. Base की वैल्यू कितनी दी गई है, 22, जो कैंसिल हो रहा है कैंसिल कर दो, 11 is equal to one seven zero five by ten. ये 11 यहाँ मल्टीप्लाई में है, वहां जाएगा डिवाइड में, तो 1705 बाई टेन इंटू 11। ध्यान से देखना, इलेवन वन ज़ा इलेवन, कितना हो गया, इलेवन वन ज़ा इलेवन, यहाँ से बचा 6, यहाँ से बचा 6, 11 क्या डिवाइड हो रहा है कंप्लीट। सबसे पहला काम यही है, 1705 को 11 से डिवाइड किया, इलेवन वन ज़ा इलेवन, यहाँ से बचा 6, ये आपका 0, ठीक है। यहाँ से इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव बचा 5, यहाँ से आ गया 5, इलेवन फाइव ज़ा फिफ्टी फाइव, तो कितना आ गया कैंसिल आउट करके 155, 155 बाय में 10, इसको डेसिमल में चेंज करूंगी 15.5 centimetre. It means height of the triangle is given by 15.5 centimetre. Now move to our question number 5। Question number 5 आपका क्या कह रहा है, ध्यान से देखना बेटा। क्वेश्चन नंबर 5 के अंदर आपको क्या दिया हुआ है, सबसे पहले क्या दिया हुआ है, उसने बोला P Q R S is a parallelogram. आपको एक फिगर दी हुई है, ध्यान से देखना। क्वेश्चन नंबर 5 में आपको फिगर दी हुई है that P Q R S is a parallelogram, P Q R S is a parallelogram, P Q R S, ठीक है। यहाँ से एक हाइट गई, ये आ गई एम, यहाँ से एक हाइट गई वो आ गई एन, ठीक है। और जो ये वाली हाइट है ये दी हुई है 7.6 और ये वाली हाइट आपको पता नहीं है। उसने बोला P Q R S parallelogram, Q M is the height from Q to S R. Q से एस आर पे, क्यू से एस आर पे जो हाइट है वो क्यू एम है और उसकी हाइट कितनी दी हुई है बेटा 7.6। If S R is equal to 12, यानी कि ये आपको कितना दिया हुआ है 12, यानी कि 12 ये दिया हुआ है तो इसका मतलब ये क्या है बेस, ठीक है। उसने बोला then we have to find area of that parallelogram. अगर मैं एक पैरेललोग्राम की बात करूं तो उसके अंदर कितनी भी हाइट कितने भी बेस चेंज कर लूं, जो फिगर है इसका तो एरिया सेम ही रहेगा ना, वो तो चेंज नहीं होगा। तो यहाँ से मेरे पास कंडीशन क्या है, ये आपकी हाइट है, ये आपका बेस है। अगर इस वाली हाइट और इस वाले बेस से मैं इसका एरिया निकाल लूँ तो वो तो मेरे पास चेंज नहीं होगा। तो यहाँ से मेरे पास देखो क्या गिवन है, base is given to be, base यानी कि एस आर कितना दिया हुआ है 12 सेंटीमीटर। अब यहाँ पे हाइट, हाइट ऑफ पैरेललोग्राम यानी कि क्यू एम क्या है, क्यू एम कितनी दे रखी है बेटा 7.6 सेंटीमीटर। तो यहाँ से क्या निकालना है, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम। क्या निकालना है, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम। और एरिया ऑफ पैरेललोग्राम होता क्या है, बेस इनटू हाइट। क्या होता है, बेस इनटू हाइट। तो 12 इंटू सेवेंटी सिक्स बाई टेन लिख सकती हूँ, कर दो मल्टीप्लाई। इसको इससे मल्टीप्लाई किया, 76 इंटू ट्वेल्व, टू सिक्स चार ट्वेल्व, वन, टू सेवन से फोर्टीन और वन फिफ्टीन, यहाँ से 6, ये 7, ये आपका 2, 5 एंड 6 11, ये 1, 7 8 9, कितना आ गया 912 बाई 10। डेसिमल चेंज करूंगी तो 91.2 सेंटीमीटर स्क्वायर इज योर आंसर। यानी कि जो ये आपका पी क्यू आर एस है इसका एरिया मेरे पास कितना आ गया 91.2 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब उसने मेरे से क्वेश्चन पूछा क्यू एन, मेरे को किसकी वैल्यू निकालनी है, क्यू एन की। कंडीशन क्या दे दी, अगर पी एस जो है वो 8 है, अगर ये 8 है, ध्यान से देखो बेटा, अब मेरे पास बेस चेंज कर दिया, लेकिन बेस चेंज कर दिया तो इसका मतलब ये नहीं है कि हाई एरिया चेंज हो जाएगा, एरिया सेम रहेगा। नाउ सेकंड पार्ट में क्या लिखोगे, base is given by, base of parallelogram is given by 8 centimetre. कितना दिया हुआ है 8 सेंटीमीटर। एरिया कितना दिया हुआ है, एरिया ऑफ पैरेललोग्राम कितना दिया हुआ है फर्स्ट पार्ट से 91.2। यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ किसकी, पी एस की, ठीक है। तो एरिया मेरे पास है कितना, इतना, और एरिया होता क्या है, base into height is equal to 91.2, और बेस कितना आ गया यहाँ से 8, तो ये 8 यहाँ मल्टीप्लाई में है वहाँ जाके डिवाइड में, तो 91 ये 2 डेसिमल चेंज किया 10 इंटू 8, जितना कैंसिल कर सकते हो कैंसिल करो। यहाँ से देखो बेटा एट वन ज़ा एट बच गया वन, एट वन ज़ा एट बच गए थ्री, एट फोर ज़ा थर्टी टू, कितना आ गया वन वन फोर बाई टेन, तो कितना 11.4 सेंटीमीटर। यानी कि जो आपका ये इस बेस की वजह से जो ये हाइट है क्यू एन, तो यहाँ से क्या आ गया, क्या लिखोगे लास्ट में, so Q N is given by 11.4 centimetre. कितनी आ गई 11.4 सेंटीमीटर। क्लियर। तो ये था बेटा आपका क्वेश्चन नंबर 4 एंड 5। अगर आपने स्टेटमेंट समझ ली तो क्वेश्चन समझ लिया। I hope it is clear to everyone. If you like it then please share and subscribe. Thank you so much.